Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin. स्वागत है आप सभी का आज के क्लास में। और आज हम Numericals जो हमारा कर रहे हैं क्लास ट्वेल्थ physics का पहला चैप्टर विद्युत आवेश तथा क्षेत्र। और आपको मालूम है कि हम NCERT के प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं, तो हमने फर्स्ट पार्ट में क्वेश्चन नंबर 1.1 से 1.13 तक क्वेश्चन सॉल्व किया है। आज के क्लास में हम एक्सरसाइज 1 का ही क्वेश्चन नंबर 1.14 से 1.1, अ, 1.24, मतलब आज हम इसको कंप्लीट करेंगे। तो ये हमारा सेकंड पार्ट है। पहला पार्ट का जितना भी क्वेश्चन था वो, अ, कूलाम के नियम पर था या विद्युत क्षेत्र की तीव्रता पर था। आज का हमारा ज्यादातर क्वेश्चन गास के थ्योरम पर बेस्ड है। NCERT क्वेश्चन की यही बहुत अच्छी विशेषता है कि प्रॉपर उसने उसको मैनेज किया है कि कहां से कहां तक का क्वेश्चन किस कॉन्सेप्ट पर बेस्ड है। तो आज का क्वेश्चन हमारा गास के थ्योरम पर बेस्ड होगा। ओके, चलिए आज हम 1.14 से क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे, लेकिन यहाँ पर 1.15 क्वेश्चन आपको दिख रहा है, वो इसलिए क्योंकि 1.14 थ्योरेटिकल एक्सप्लेनेशन वाला रीजन क्वेश्चन है, वह न्यूमेरिकल नहीं है। आपको पहले भी मैं बता दिया हूं कि हम Numericals वही कर रहे हैं जो कैलकुलेशन है, मतलब जो न्यूमेरिक वैल्यू पर बेस्ड हैं। बाकी जो थ्योरेटिकल है वो तो हम कर चुके हैं, तो बीच-बीच में एक आध दो क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन नंबर <clears throat> 1.15 को ध्यान से समझिए। आपको मैं बता चुका हूं कि न्यूमेरिकल करने से पहले आप क्वेश्चन को बहुत ध्यान से रीड करो, रीड करने के बाद आप गिवन लिखो और फिर सोचो कि हमको ज्ञात क्या करना है। यहां पर एक समान विद्युत क्षेत्र E बराबर तीन गुणी दस की घात तीन आई कैप, ये आई कैप है, मतलब देखो ये वेक्टर पर बेस्ड क्वेश्चन है। I cap, J cap, K cap क्या होते हैं, यूनिट वेक्टर्स होते हैं, और आई कैप मतलब ये एक्स अक्ष का एकक सदिश है। <clears throat> पर विचार कीजिए, पहला क्या कि इस क्षेत्र का 10 सेंटीमीटर भुजा के वर्ग के उस पार्श्व से जिसका तल वाई जेड तल के समांतर है, वाई जेड तल के समांतर, ध्यान रखना एक्स एक्सिस मतलब वाई जेड एक्सिस के समांतर, क्योंकि आई कैप जो है वह एक्स एक्सिस का यूनिट वेक्टर है। यहां मैं एक फिगर बनाता हूं तो आपको समझ में आएगा। गुजरने वाला फ्लक्स निकालना है और दूसरा पार्ट है, पहला पार्ट है, दूसरा पार्ट में बोलता है इसी वर्ग से गुजरने वाला फ्लक्स कितना होगा यदि तल का अभिलंब अक्ष से 60 अंश का कोण बनाता हो। तो पहला वाला कंडीशन में पैरेलल है और दूसरे वाले कंडीशन में क्या है, 60 डिग्री है। पैरेलल मतलब होता है 0 डिग्री, ठीक है। पैरेलल का मतलब यहाँ पर फ्लक्स गुजरने वाला फ्लक्स के समांतर है, तो आप सीधा यहाँ पर समझ सकते हो कि थीटा का वैल्यू क्या है, यहाँ पर 0 डिग्री है। चलिए, तो ये मैंने क्वेश्चन एक्सप्लेन किया। अब हम देखते हैं इसके सॉल्यूशन। अब इसके सॉल्यूशन में आप देखो तो एक फिगर बना दूं मैं सबसे पहले कि इसमें तीनों अक्षों को किस तरह से हमको अरेंज करके दिखाना है। देख सॉरी, एक्स वाई और जेड, ये थ्री एक्सिस अपने पास है और यहाँ पर हम इस एक्सिस को शो कर दें, ठीक है। एक्स वाई जेड, सपोज हम पैरेलल एक्सिस को एक्स ले लेते हैं, एक्स वाई जेड यहाँ पर हम इसको शो कर दें तो ये हो जाएगा एक्स एक्सिस, ये हो जाएगा वाई एक्सिस और ये जेड एक्सिस। इसका डायरेक्शन ये दिया हुआ है, मतलब विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का जो डायरेक्शन है एक्स एक्सिस है, माने ई इक्वल टू क्या दिया हुआ है, ये वेक्टर फॉर्म में है, ये दिया हुआ है three into ten to the power three I cap, ये दिया हुआ है। और प्लेन जो है वह वाई जेड प्लेन से कोरिलेट करता है, तो वाई जेड प्लेन यहाँ पर क्या आ जाएगा, वाई जेड वाई और जेड एक्सिस पर आ जाएगा, ठीक है। मैं वाई जेड प्लेन भी थोड़ा सा आपको थ्री डायमेंशन बता देता हूँ। इस तरह से ये वाई जेड प्लेन होगा, ये जो आप देख रहे हैं ये वाई जेड प्लेन होगा और एक्सिस ये है जो कि इसके समानांतर है, ठीक है। तो इस तरह से आप इसको समझ सकते हैं। अब हम इसके फर्स्ट पार्ट को सॉल्व करें तो फर्स्ट पार्ट में आपको देखो, फर्स्ट पार्ट में क्या पूछा गया है हमको, फर्स्ट पार्ट में यहां पर पूछा है कि इसके समानांतर है। तो फ्लक्सों की संख्या निकालने का जो फार्मूला होता है वेक्टर फॉर्म में, तो सबसे पहले तो आपको <clears throat> ए पार्ट सॉल्व कर रहा हूं। ए पार्ट के लिए जो फार्मूला है वह क्या होगा, फ्लक्सों की संख्या फाई इक्वल टू वेक्टर के फॉर्म में होता है E dot S, E dot S ये वेक्टर के फॉर्म में होता है, या इसको हम लिख सकते हैं E S cos theta, that equal to होता है ई एस कॉस थीटा, ये होता है। तो वेक्टर फॉर्म में भी डायरेक्ट अपन निकाल सकते हैं दोनों का डॉट प्रोडक्ट करके, और इस फॉर्म में भी निकाल सकते हैं। दैट इक्वल यहाँ पर देखो ई का जो वैल्यू है, अच्छा यहाँ पर एस हमको निकालना है सरफेस एरिया, तो क्वेश्चन में कितना बोला है, प्रत्येक क्षेत्र 10 सेंटीमीटर, मतलब 10 सेंटीमीटर का वर्ग के रूप में है। 10 सेंटीमीटर का वर्ग मतलब 10 सेंटीमीटर इसका लंबाई है और 10 सेंटीमीटर इसका चौड़ाई है, भले आपको चित्र में छोटा बड़ा दिख रहा है। तो यहाँ पर हम यदि एस का मान निकालना चाहें तो एस का मान कितना हो जाएगा, क्षेत्रफल 10 गुणी 10, लंबाई गुणी चौड़ाई तो उसका क्षेत्रफल हो जाएगा। और इसको हम लिख सकते हैं 10 का वर्ग और ये सेंटीमीटर स्क्वायर है, इसको मीटर मीटर में चेंज करें तो 10 square into ten to the power minus four का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। माइनस फोर का क्यों, क्योंकि इस एस के लिए, इस लंबाई उस लंबाई के लिए, मतलब क्षेत्रफल को बदलना होता है तो वर्ग का गुना करना पड़ता है, ठीक है, ये आपको मालूम है। दैट इक्वल ये हो जाएगा टेन टू द पावर, इसका मान हो गया ten to the power minus two metre. ये किसका वैल्यू हो गया, एस का वैल्यू हो गया। तो ई और एस के वैल्यू को हम यहाँ पर पुटअप कर देते हैं, ठीक है। तो ई का वैल्यू केवल हम यहाँ पर क्या लेंगे, इसका परिमाण को लेंगे, परिमाण को लेंगे क्योंकि अब ये किस रूप में आ गया है, जब डॉट प्रोडक्ट को हम ओपन कर देते हैं ए बी कॉस थीटा, तो ए और बी उसका परिमाण होता है, तो इसका जो परिमाण होगा वह three into ten to the power three होगा। तो यहाँ पर हमने लिख दिया three into ten to the power three और इंटू एस, एस का वैल्यू हमने अभी निकाला है ten to the power minus two, ten to the power minus two और इन टू कास पैरेलल है तो जीरो, क्योंकि समांतर है, मैंने पहले बता दिया कि थीटा का वैल्यू जीरो है तो समांतर होगा तो जीरो डिग्री होगा, कास जीरो वन होता है, दैट इक्वल अब इसको आगे सॉल्व किया जाए तो यहाँ पर हो जाएगा थ्री इंटू ये टेन, मतलब कितना हो जाएगा थ्री हंड्रेड। तो यहाँ पर फ्लक्सों की संख्या का मान कितना हो जाएगा तीन सौ, ये इसका आंसर होगा। क्लियर? तो थ्री हंड्रेड प्लस फ्लक्स क्या होंगे यहाँ से पास होंगे। क्लियर? ये हो गया हमारा पहला पार्ट। अरे सॉरी थर्टी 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 दिया है क्वेश्चन में ना, थ्री इंटू टेन तो थर्टी हो गया ना, तो नंबर ऑफ फ्लक्स कितने हो जाएंगे थर्टी हो जाएंगे। तो फ्लक्सों की संख्या फर्स्ट में थर्टी होगा। ये हमारा आया पहला क्वेश्चन का आंसर। ओके, क्लियर सबको? न्यूमेरिकल आप साथ में ही बनाते चलिए तो ज़्यादा बेहतर है, क्लास के साथ ही बनाना आपके लिए ज़्यादा अच्छा है। चलिए नेक्स्ट को, इसका सेकंड पार्ट को हम सॉल्व करें, बी वाले पार्ट को। तो बी वाले पार्ट में हमको कुछ नहीं करना है, यही फार्मूला लगाना है। बी पार्ट में फ्लक्सों की संख्या फाई इक्वल टू क्या हो जाएगा, E into S, E into S into cos theta. तो यहाँ पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता तो वही है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता वही है, मतलब three into ten to the power three. तो यहाँ पर three into ten to the power three और इंटू एस का value ten to the power minus two है, लेकिन यहाँ पर कोण को कितना बोला है, सिक्सटी डिग्री। यहाँ पर देखो सेकंड पार्ट में क्वेश्चन पढ़ते समय मैंने आपको बताया कि एक्स अक्ष से साठ अंश का कोण बना रहा है, पहले समानांतर था, अब क्या है साठ अंश का कोण बना रहा है। तो साठ अंश के कोण बनाने पर आगे यहाँ पर साठ अंश पुट कर देंगे कास सिक्सटी, तो दैट इक्वल टू ये हो जाएगा three into ten to the power three. आए तो मल्टीप्लाई कर ही दूं इसको मैं, दोनों मल्टीप्लाई होके कितने हो जाएंगे टेन, और इंटू कास सिक्सटी डिग्री, तो कास साठ अंश का मान एक बटे दो होता है, दैट इक्वल टू, ठीक है। ये सब आपको वैल्यू याद रहना चाहिए भाई, गणितीय अवधारणा का तो आप प्रॉपर रिवीजन करते रहा करो। तो ये हो जाएगा वन अपॉइंट टू और ये दो पंचे दस तो पाँच दिया पंद्रह, ये इसका आंसर होगा, मतलब उसका ठीक आधा, पंद्रह मतलब उसका थीटा का आधा, पहले आया था तीस, अब कितना आंसर आ गया पंद्रह आ गया। क्लियर? तो ये हो गया हमारा बी का आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। किसी काले बॉक्स के पृष्ठ पर विद्युत क्षेत्र की सावधानीपूर्वक ली गई माप यह संकेत देती है कि बॉक्स के पृष्ठ से गुजरने वाला नेट फ्लक्स, आपको मैं क्लास स्टार्ट करने के पहले ही बता दिया था कि आज का हमारा पूरा जो क्वेश्चन है वो फ्लक्स और गास के थ्योरम पर बेस्ड होगा। गास का थ्योरम मतलब फ्लक्सों की संख्या ही होता है ना, तो उससे गुजरने वाला नेट फ्लक्स ये ये फ्लक्सों की संख्या है 8.0 point zero into ten to the power three newton metre square per coulomb है। बॉक्स के भीतर नेट आवेश कितना होगा?
तो आवेश और फ्लक्सों की संख्या के बीच में फार्मूला हमको पता है। सेकंड पार्ट में बोलता है यदि बॉक्स के पृष्ठ से नेट बहिर्मुखी फ्लक्स शून्य है, मतलब बाहर निकलने वाला फ्लक्स यदि जीरो है, तो क्या आप यह निष्कर्ष निकालेंगे कि बॉक्स के भीतर कोई आवेश नहीं है? है तो क्यों अथवा नहीं, इसको एक्सप्लेन करना है। थोड़ा कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, ठीक है। सेकंड पार्ट भी मैं आपको इसका बता देता हूं, उसमें कोई कैलकुलेशन नहीं है। तो सबसे पहले हम देखें फर्स्ट पार्ट का कैलकुलेशन, सॉल्यूशन हमारा किसका, पहला पार्ट का। तो यहां पर देखो फ्लक्सों की संख्या, यहां गिवन लिखने का जरूरत नहीं है, सब चीज तो सीधा सीधा सामने में है। तो फाई इक्वल टू होता है क्यू अपान एप्सिलॉन not. हमको मालूम है गास के थ्योरम से कि फाई इक्वल टू होता है क्यू अपान एप्सिलॉन not. यहाँ क्वेश्चन में हमको क्या पूछा है, नेट आवेश, तो आवेश निकालना है। तो देयरफॉर क्यू इक्वल टू क्या हो जाएगा, फाई इंटू एप्सिलॉन not, या एप्सिलॉन not और इंटू फाई, ये हो जाएगा। दैट इक्वल, अब यहाँ पर हम इसके मान को भर दें, चलो इसके मान को भरें तो एप्सिलॉन not का वैल्यू आपको याद रहना चाहिए, पहले कई बार बता चुका मैं क्लास लेते समय, eight point eight five four into ten to the power minus twelve. ये एप्सिलॉन not का वैल्यू आपको याद रहना चाहिए हमेशा, ठीक है। जब मैं आपको थ्योरी का कॉन्सेप्चुअल कॉन्सेप्ट का क्लास ले रहा था आपको बताया था, इतना होगा। और इनटू फ्लक्सों की संख्या, तो यहाँ पर प्रश्न में दिया हुआ है eight into ten to the power three, eight into ten to the power three इतना दिया हुआ है। अब इसको हम मल्टीप्लाई करें और मल्टीप्लाई करके आंसर लाएं इसका। तो therefore, therefore Q equal to, ठीक है, मल्टीप्लाई तो मैं कैलकुलेटर से कर देता हूँ, eight point eight five four into eight, zero point zero seven into ten to the power minus six, zero point zero seven into ten to the power minus six, ये कुलाम है, ये कुलाम है ten to the power minus six, क्योंकि हमने पूरा एम के एस में यूज किया है तो इसका यूनिट क्या हो जाएगा, कुलाम। और यदि हम माइक्रो कुलाम में लिखना चाहें तो आपको मालूम है कि माइक्रो कुलाम में लिखने के लिए हम ten to the power minus six को हटा सकते हैं, तो कुलाम में लिखेंगे तो जीरो पॉइंट जीरो सेवन कुलाम इसका आंसर आएगा, ठीक है। ये आप मल्टीप्लाई करके देख लेना, इतने इसका आंसर आएगा। एक बार आप लोग कैलकुलेशन को चेक जरूर कर लेना, ठीक।
ओके, सेकंड पार्ट में क्या कहता है देखो, सेकंड पार्ट का यदि बॉक्स के पृष्ठ से, यदि बॉक्स के पृष्ठ से नेट बहिर्मुखी फ्लक्स शून्य है, ठीक है, नेट फ्लक्स को जीरो बोल रहा है, तो क्या आप यह निष्कर्ष निकालेंगे कि बॉक्स के भीतर कोई आवेश नहीं है? क्यों अथवा क्यों नहीं? देखो हम अभी फार्मूला पढ़े हैं phi equal to Q upon epsilon naught. अब इसका मतलब यह है कि देयरफॉर आवेश का जो मान है वह फाई इंटू एप्सिलॉन not होगा। अब हमको यह दिया है क्वेश्चन में कि सिंस क्यू इज जीरो, आवेश को यदि हमको क्या करना है, नहीं सॉरी फ्लक्स को जीरो करना है, सॉरी, तो फ्लक्स को यदि हम जीरो कर दें तो देयरफॉर यहां पर चार्ज भी क्या हो जाएगा, जीरो। इसको जीरो करने पर चार्ज भी जीरो हो जाएगा। तो प्रश्न में क्या बोलता है, क्या यह निष्कर्ष निकालेंगे कि बॉक्स के भीतर कोई आवेश नहीं है? माने आवेश का मान शून्य होने का मतलब क्या यह है कि बॉक्स के अंदर कोई आवेश नहीं है? तो देखो मान लो हमारे पास ये कोई बॉक्स है, तो यहां पर Q जब जीरो होगा तभी क्या हो रहा है, फ्लक्स जीरो होगा। तो क्या बॉक्स के अंदर चार्ज नहीं है बोल रहा है? तो यह पूर्णतः सत्य नहीं है। क्यों? क्योंकि चार्ज हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता। प्रश्न में यही पूछ रहा है कि क्या हम यह निश्चित कर लें कि बॉक्स के अंदर कोई चार्ज नहीं है? तो ऐसा निश्चित नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि यदि हम मान लें कि बॉक्स के अंदर चार्ज शून्य है तो ऐसा भी तो हो सकता है कि बॉक्स के अंदर जितना पॉजिटिव चार्ज है उतना निगेटिव चार्ज है, तब भी यह जीरो हो जाएगा। इसका मतलब यह हुआ कि बॉक्स में जो फ्लक्सों की संख्या है उसका जीरो होने का यह मतलब नहीं है कि बॉक्स के अंदर कोई चार्ज नहीं है। ठीक है, फ्लक्सों की संख्या के जीरो होने का मतलब यह नहीं है कि बॉक्स के अंदर चार्ज ही नहीं है। चार्ज नहीं है वह भी सत्य है, लेकिन यह निश्चित नहीं है। क्यों? क्योंकि प्लस और माइनस चार्ज हो भी सकते हैं, तो इसको हम निश्चित नहीं कह सकते। प्रश्न यही पूछ रहा है कि क्या कोई आवेश नहीं है, तो नहीं कह सकते, और क्यों अथवा क्यों नहीं, तो हम निश्चित नहीं कह सकते कि आवेश नहीं है। आवेश नहीं भी हो सकता और हो भी सकता है, और होगा तो क्या होगा, प्लस और माइनस होगा। तो बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट वाला क्वेश्चन है। ऐसे क्वेश्चन जनरली कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं। कॉन्सेप्ट वाले क्वेश्चन कॉम्पिटिटिव के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है, ये आप हमेशा ध्यान रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलें।
यह मेरे हिसाब से यह एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैं आपको हमेशा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को स्टार लगा के रिप्रेजेंट करता हूं और इनको आप विशेष रूप से ध्यान दिया करो और इसी तरह के क्वेश्चन आपके NEET, IIT, JEE और सीयूटी जैसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो जितने क्वेश्चन, देखो क्वेश्चन तो सब अच्छा है, प्रैक्टिस के लिए हमको सारे क्वेश्चन को करने हैं, लेकिन फिर भी हमको उन महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में पता होना चाहिए जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं या जिनके कॉन्सेप्ट अच्छे हैं। चित्र में यहाँ पर क्वेश्चन में ही चित्र को दिया हुआ है, दर्शाए अनुसार 10 सेंटीमीटर भुजा के किसी वर्ग, 10 सेंटीमीटर भुजा का कोई वर्ग है अपने पास, तो यहाँ पर आपको वर्ग नहीं दिख रहा है, केवल वर्ग का एक सरफेस दिख रहा है। तो हम प्रश्न के साथ साथ चित्र भी बनाते हुए चलते हैं ताकि आपको ये चीज अच्छे से समझ में आए कि जो कह रहा है उसका सिचुएशन कैसा है। चलिए मैंने यहाँ पर एक वर्ग कंस्ट्रक्शन कर दिया। ये 10 सेंटीमीटर भुजा का एक वर्ग है, ठीक है। इसके प्रत्येक भुजा की लंबाई कितनी है, 10 सेंटीमीटर है। ये 10 सेंटीमीटर भुजा का वर्ग है। के वर्ग के केंद्र से ठीक 5 सेंटीमीटर ऊंचाई पर, अब देखो इसका जो केंद्र होगा ये होगा, ये मान लो उसका केंद्र है, सेंटर है, उससे 5 मीटर ऊंचाई पर, तो 5 मीटर ऊंचाई पर हम कहां पहुंच जाएंगे आप सोचो, उसके दूसरे सतह में पहुंच जाएंगे। यदि मैं यहां से 5 मीटर ऊपर जाऊं तो चूंकि वर्ग के प्रत्येक भुजा की लंबाई 10 सेंटीमीटर है, तो यदि हम बॉटम से या उसके सेंटर में जाएं तो सेंटर 5 हो जाएगा, ऊपर बचा हुआ भी 5 हो जाएगा। तो यहाँ पर यदि हम इस सरफेस पर चले जाएं तो यहाँ पर ये वाला जो पॉइंट है वो कितना सेंटीमीटर हो जाएगा भाई, 5 सेंटीमीटर हो जाएगा, जो कि प्रश्न में दिया है। तो यहाँ पर प्रश्न में जो 5 सेंटीमीटर दिया है ना, ये 5 सेंटीमीटर वो इसके केंद्र से दूरी है, ये सेंटर है, ये सेंटर से यहाँ पर। वैसे चित्र में थोड़ा अजीब लग रहा है, यहाँ पर आपको ज्यादा समझ में आएगा। वहां पर चले आए अपन। वाले विद्युत फ्लक्स का परिमाण क्या है, संकेत वर्ग को 10 सेंटीमीटर किनारे के किसी घन का एक फलक मानिए, ठीक 10 सेंटीमीटर किनारे का वो तो अपन मान ही लिए हैं, एक फलक मानिए बोला है, ये तो हम माने हैं। अब यहां पर है क्या महत्वपूर्ण बात, देखो यहां पर महत्वपूर्ण बात यह है कि जो हमारा घन है, घन का प्रत्येक सरफेस एक वर्ग होता है। देखो यहां पर तो मैंने थोड़ा सा साइज को बनाने में थोड़ा मिस्टेक कर दिया, मतलब ध्यान नहीं दिया, घनाभ जैसे बना दिया, लेकिन मान लो वो सभी भुजा बराबर है। चित्र में आपको घनाभ जैसा दिख रहा है वो, क्योंकि ये भुजा ज्यादा और ये कम लग रहा है। तो प्रत्येक भुजा एक वर्ग होता है। अब देखो घन में कितने सरफेस होते हैं, 6 सरफेस होते हैं। देखो 1 2 3 4 और आगे और पीछे, तो 6 सरफेस होते हैं। तो हमको मालूम है कि टोटल फ्लक्स यदि पूरे घन के लिए फ्लक्स निकालें, यहां पर मैं लिखता हूं इसके सॉल्यूशन को, तो घन के लिए यदि हम पूरे घन के लिए फ्लक्सों की संख्या को निकालें इस प्रकार से फाई इक्वल टू, तो, तो क्या होगा, क्यू अपान एप्सिलॉन not होगा। यदि हम पूरे घन के लिए निकालें तो गास के थ्योरम से क्या होगा, क्यू अपान एप्सिलॉन not होगा। लेकिन अब यदि हम इसको किसके लिए निकालें, एक फलक के लिए, तो घन के एक फलक के लिए, घन के एक फलक के लिए, तो घन की एक फलक की हम बात करें तो घन के एक फलक के लिए आप समझ सकते हो, मान लो फ्लक्सों की संख्या फाइव डैश है तो कितना हो जाएगा, फाइव अपान सिक्स हो जाएगा। क्योंकि संपूर्ण घन के लिए फ्लक्स यदि फाई है, यदि संपूर्ण फ्लक्स घन के लिए फ्लक्स फाई है तो घन में बराबर छह सरफेस होते हैं, छह वर्गाकार सरफेस होते हैं। तो एक पार्ट के लिए निकालना है तो छह का भाग हो जाएगा इस तरह से। और that equal, अब हम इसको इसमें फार्मूला को पुटअप कर दें तो that equal one upon six और इंटू फाइव, ठीक है। तो फाइव का वैल्यू हम यहाँ से पुट कर दें क्यू अपान एप्सिलॉन not इस तरह से, और that implies ये हो जाएगा वन अपान सिक्स इंटू आवेश का मान यहाँ पर दिया हुआ है, कितना आवेश दिया हुआ है, टेन माइक्रोकुलाम, आवेश का मान दिया हुआ है कितना, टेन माइक्रोकुलाम। चलिए तो टेन माइक्रोकुलाम को हम कुलाम में चेंज कर दें, ten into ten to the power minus six, और एप्सिलॉन not का वैल्यू होता है five point eight five four into ten to the power minus twelve, ठीक है। तो ये हम इसके वैल्यू को पुटअप कर देंगे, और ये वैल्यू पुटअप करने के बाद अरे एट पॉइंट ना eight point eight five four into ten to the power minus twelve. चलो अब इसको सॉल्व करें, मैं डायरेक्ट भाग करता हूँ दस का छः का गुणा करके, तो आंसर आ जाएगा ten to the power minus twelve, ten to the power minus six, one point eight eight into ten to the power five, one point eight eight into ten to the power five ये होगा। और फ्लक्सों की संख्या, कई बार स्टूडेंट को लगता है कि संख्या का क्या यूनिट होगा, लेकिन आपको मालूम है कि फ्लक्सों की संख्या का यूनिट होता है क्या, न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कुलाम। तो ध्यान रखना ये बहुत कंफ्यूजन वाला यूनिट है, क्योंकि कई बार स्टूडेंट को लगता है फ्लक्सों की संख्या, संख्या मतलब गिनती, आठ दस बीस पच्चीस तीस का क्या यूनिट होगा, लेकिन फ्लक्सों की संख्या का यूनिट होता है। कई बार इसको नीट के एग्जाम में पूछा है डायमेंशन वाले चैप्टर में, ठीक है। तो one point eight eight into ten to the power five होगा।
तो ये क्वेश्चन किस लिए महत्वपूर्ण है? ये क्वेश्चन इस कॉन्सेप्ट के लिए महत्वपूर्ण है कि क्या आपको एक सरफेस के लिए निकालना है तो आप उसको समझ पा रहे हैं कि क्या होगा। ये पाँच सेंटीमीटर का यहाँ पर सेंटर से डिस्टेंस के रूप में रोल है, जिसका कैलकुलेशन में कोई रोल नहीं है, कैलकुलेशन में उसका कोई रोल नहीं है। पाँच सेंटीमीटर का डेटा कंप्लीट कंफ्यूजन करने का डेटा है। देखो उस पाँच सेंटीमीटर का कोई काम नहीं आया, ना वर्ग के भुजा का आया। यह तो एक स्टैंडर्ड इक्वेशन है कि घन के लिए इतना होता है तो घन के एक फलक के लिए इतना होता है। यह क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें कुछ मिस मतलब जो डेटा है वो अनावश्यक है। चलिए अगला क्वेश्चन हम देखें, क्वेश्चन नंबर 19। यह क्वेश्चन कहता है 2.0 माइक्रोकूलाम का कोई बिंदु आवेश किसी किनारे पर 9 सेंटीमीटर किनारे वाले किसी घनी, ठीक है, यह क्यूबाइड है, देखो गाउसी पृष्ठ के केंद्र पर स्थित है, पृष्ठ से गुजरने वाला नेट फ्लक्स होगा। डायरेक्ट क्वेश्चन, घनी रहे चाहे कोई भी रहे, अभी मैं आपको बताया कि बंद पृष्ठ बस होना चाहिए और किसी भी बंद पृष्ठ से निकलने वाली फ्लक्सों की संख्या का गास का दिया हुआ एक ही फार्मूला है, phi equal to Q upon epsilon naught. मतलब ये घन है, घनाभ है, इतना लंबाई इतना चौड़ाई, कहीं कोई काम का नहीं, सीधा phi equal to Q upon epsilon naught और वैल्यू पुटअप करो और सीधा सीधा वैल्यू फाइंड करो। तो डायरेक्ट फार्मूला पर बेस्ड है क्वेश्चन। आवेश का मान कितना दिया हुआ है, टू माइक्रोकुलाम, तो two into ten to the power minus six और एप्सिलॉन not का वैल्यू क्या हो जाएगा, eight point eight five four into ten to the power minus twelve. चलिए इसको सॉल्व कर लेना। हाँ, दस का घात तो ऐसे ही कट जाएगा, ऊपर जाके धन छह हो जाएगा। दो में एट पॉइंट एट फाइव फोर को डिवाइड करते हैं, two divided by eight point eight five four, एक जीरो को इधर कर दिया, two point two six, two point two six into ten to the power five newton metre square per coulomb, ये इसका आंसर होगा। तो देखो इस पार्ट का ज्यादातर क्वेश्चन गास के थ्योरम पर बेस्ड है। NCERT ने कलेक्शन ही ऐसी दिया है कि सेकंड पार्ट जो है, मतलब सेकंड पार्ट मतलब तेरह के बाद का जो क्वेश्चन फ्लक्सों की संख्या पर है। चलिए नेक्स्ट हम देखें, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो वन पॉइंट टू, मतलब ट्वेंटी नंबर का न्यूमेरिकल। किसी बिंदु आवेश के कारण उस बिंदु को केंद्र मानकर, कोई बिंदु आवेश है और उस बिंदु को यदि हम केंद्र मानकर खींचे गए दस सेंटीमीटर त्रिज्या के गोली गाउसी पृष्ठ, गाउसी पृष्ठ समझ गए, बंद पृष्ठ, गास का प्रमेय, वैद्युत फ्लक्स इतना है यदि गाउसी पृष्ठ की त्रिज्या को दुगुनी कर दी जाए तो पृष्ठ से कितना फ्लक्स गुजरेगा और बिंदु आवेश का मान क्या होगा। दो चीज हमको इस क्वेश्चन में पूछा है। एक बार क्वेश्चन को बहुत ध्यान से पढ़ो, एक बार त्रिज्या पर बात किया है और दूसरा बिंदु आवेश के लिए बात किया है, ठीक है। तो हम इसके फर्स्ट पार्ट को देखें, एक बार और रीड करो स्टेटमेंट को ध्यान से। किसी बिंदु आवेश का उस बिंदु को केंद्र मानकर बिंदु आवेश का मान क्या होगा। हम्म, क्वेश्चन में स्टेटमेंट को घुमाया अच्छा है। अभी आपको मैं बोला, थोड़ा सा पीछे क्वेश्चन में एक बार आपको ले चलता हूं मैं। अभी वह आपको बताया कि यहां पर ये जो पांच सेंटीमीटर है इसका कोई रोल नहीं है, पांच सेंटीमीटर उसका कोई रोल नहीं है। क्यों? क्योंकि फ्लक्सों की संख्या निकालने का जो फार्मूला हम यूज करते हैं इसमें आवेश और एप्सिलॉन not, epsilon not को भी छोड़ दो क्योंकि एप्सिलॉन not तो यूनिवर्सल कांस्टेंट है, वो तो हर जगह eight point eight five four into ten to power minus twelve होगा। तो फ्लक्सों की संख्या सिर्फ और सिर्फ आवेश पर निर्भर करता है और किसी चीज पर निर्भर नहीं करता। तो प्रश्न में अच्छा यही है NCERT के क्वेश्चन को करने का सबसे बड़ा बेनिफिट आपको यही है कि कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन इसमें बहुत अच्छे होते हैं। देखो यहां पर सीधा हम लिखेंगे, चूंकि फाई इक्वल टू होता है क्यू अपान एप्सिलॉन not, चूंकि phi equal to Q upon epsilon naught होता है तो त्रिज्या को दुगनी कर दें, कुछ भी कर दें तो नो चेंज, नो चेंज सीधा लिख लेंगे, कोई परिवर्तन नहीं होगा क्योंकि आर पर निर्भर नहीं करता, त्रिज्या पर निर्भर नहीं करता। ऐसा आंसर लिखेंगे, त्रिज्या पर निर्भर नहीं करता, चाहे त्रिज्या को दुगना करो, चार गुना करो, पचास गुना करो, कोई मतलब नहीं। कितना अच्छा क्वेश्चन है देखो, ठीक है। डजंट डिपेंड अपॉन रेडियस, वह रेडियस पर डिपेंड नहीं होता, इसलिए हम उसको नो चेंज लिखेंगे। सेकंड पार्ट में क्या बोलता है, बिंदु आवेश का मान क्या होगा। तो आवेश तो हम यही से निकाल सकते हैं, आवेश तो कई बार निकाले अभी, है ना। तो आवेश निकालने के लिए सीधा फार्मूला हम इसी को यूज करेंगे दोबारा। आवेश यहां से हमको निकालना है तो देयरफॉर क्या हो जाएगा ये Q equal to phi into epsilon naught, ये तो कई बार अभी निकाल चुके हैं ये। तो फ्लक्सों की संख्या कितना दिया है भाई क्वेश्चन में, ये दिया हुआ है minus one point zero into ten to the power three और एप्सिलॉन not का value eight point eight five four और into ten to the power minus twelve. चलिए आप सॉल्व करिए इसको, दस का घात ऋण बारह है, तीन घटेगा ऋण नौ होगा और उतो रहेगा माइनस एक के साथ गुणा होगा उतना ही रहेगा, तो minus eight point eight five four into ten to the power minus nine coulomb, minus eight point eight five four into ten to the power minus nine को माइनस यहाँ पर बता रहा है कि चार्ज क्या है, निगेटिव है। सामने माइनस का होना क्या बता रहा है कि चार्ज निगेटिव है। ओके, क्लियर सबको? नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखो 1.21, 21 नंबर का क्वेश्चन। 10 सेंटीमीटर त्रिज्या के चालक गोले पर अज्ञात परिमाण का आवेश है। आवेश का मान नहीं पता, गोले की त्रिज्या पता है। यदि गोले के केंद्र से 20 सेंटीमीटर दूरी पर विद्युत क्षेत्र इतना है तो त्रिज्या अंतर्मुखी है, तो गोले पर नेट आवेश कितना होगा? गोले पर आवेश कितना होगा भाई? अभी मैं आपको क्या बताया, नो चेंज। तो फाई इक्वल टू होता है क्यू अपान एप्सिलॉन not. अब हमको विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का, अच्छा यहां पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता दिया हुआ है ना, यहां पर हमको सॉरी सॉरी इससे नहीं बनेगा ये, इसको मैं देख ध्यान नहीं दे पाया। यहां पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता दिया हुआ है, तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता दिया है गोले के लिए। गोला होता है बिंदु आवेश, गोला होता है बिंदु आवेश, तो बिंदु आवेश के लिए विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का हम फार्मूला लगाएंगे। चूंकि E इक्वल टू होता है one upon four pi epsilon naught Q upon R square, ये सूत्र लगेगा क्योंकि यहां पर हमको विद्युत क्षेत्र की तीव्रता दिया हुआ है E। आवेश का मान निकालना है, दैट इंप्लाइज ये फार्मूला को हम चेंज कर देंगे आवेश के लिए, तो Q बराबर कितना हो जाएगा, ये सब उधर ट्रांसफर कर दो तो हो जाएगा E into four pi epsilon naught into R square, ये होगा। तो कैलकुलेशन बेस्ड क्वेश्चन है, अब सबका इसमें वैल्यू पुटअप करो। E कितना दिया, 1.5 into ten to the power three, ये E दिया, into one upon four pi epsilon naught का वैल्यू होता है nine into ten to the power nine, तो उलट देंगे, तो उलट देंगे तो दोनों साइड से उलट जाएगा, इसका वैल्यू हो जाएगा one upon nine into ten to the power nine, reciprocal हो जाएगा। और त्रिज्या 20 सेंटीमीटर, तो 20 गुणी 10 की घात ऋण दो, सेंटीमीटर को मीटर में चेंज करेंगे, 20 गुणी 10 की घात ऋण दो का स्क्वायर। क्लियर, सॉल्व करो अब आप इसको।
मैं तो NCERT का दिया हुआ आंसर ही लिख देता हूँ, सॉल्व आप कर लेना। Six point six seven into ten to power minus nine आएगा। Six point six seven into ten to the power minus nine coulomb. मैं आप लोग को हर दिन के क्लास में बोल रहा हूं कि इस तरह का सिचुएशन आपको सिंप्लीफाई करना आना चाहिए। मैं तो डायरेक्ट आंसर लिख दे रहा हूं, गुणा भाग करना आना चाहिए आपको, और उसका आप मैनुअल प्रैक्टिस करो। मुझे करना है तो मैं तो यहाँ पर आराम से कर लूंगा, सीधा सीधा मैं क्या करूंगा, देखो यहाँ पर थोड़ा सा आपको रफ आइडिया दे देता हूँ। ये एक जीरो इसके साथ में कट जाएगा और ये हो जाएगा two into ten to power minus one हो जाएगा, ठीक है। या मैं ज़्यादा भी लिखना, सीधा सीधा इतना हो जाएगा क्योंकि एक जीरो इसके साथ में एडजस्टमेंट हो जाएगा, तो two into ten to minus one, तो इतने का जो वैल्यू होगा, एक बार आपको सिखा रहा हूं मैं, तो यहाँ पर हो जाएगा ten to the two into ten to the power minus one, और स्क्वायर है तो टू का स्क्वायर फोर, फोर हो जाएगा और ten to the power minus two हो जाएगा। ये हो गया देखो, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर टेन के पावर को हम सॉल्व करना चाहें तो टेन का पावर यहाँ पर माइनस टू है और टेन का पावर यहाँ पर थ्री है, तो एक टेन बचेगा, एक टेन बचेगा, ठीक है, यहाँ से, क्योंकि ये माइनस टू है और यहाँ पर प्लस थ्री है। तो यहाँ पर वन पॉइंट फाइव और फोर को मल्टीप्लाई करेंगे, पंद्रह चौक साठ हो जाएगा, तो हो गया सिक्स। तो यहाँ पर हो जाएगा six into ten, six into ten मतलब कितना हो गया, सिक्सटी हो गया। यहाँ पर सिक्स आएगा और वहां पर टेन, तो टेन का वैल्यू कितना हो जाएगा <clears throat> सिक्स आइए, और नीचे में आ गया कितना, nine into ten to the power nine. अब यहाँ पर हमको क्या करना है, सिक्सटी में नाइन को डिवाइड करना है, सिक्सटी में नाइन को डिवाइड करेंगे, ठीक है, तो नौ छक्का चौवन, ये सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन आएगा। और ये जो पावर नाइन है, ये जो पावर नाइन है ये ऊपर चला जाएगा, मतलब साठ में नौ को डिवाइड करने पर सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन और ये दस का घात ऊपर जाके दस का घात ऋण नौ हो जाएगा। ये इसका आंसर है, ये इसका आंसर है। तो आपको सरल करना आना चाहिए, और मैं बार बार बोल रहा हूँ मेरे बताने से कुछ नहीं होगा। मैं सभी क्वेश्चन में गुणा भाग कर दूं तो मेरा बस गुणा भाग करने का स्किल डेवलप होगा, आप वहीं के वहीं रह जाओगे, ये सच्चाई है। इसलिए क्वेश्चन को समझाना, कॉन्सेप्ट को क्लियर करना, फार्मूला बताना, वो कैसे बनेगा बताना, ये इंपॉर्टेंट बात है। आपको सरल खुद से करना चाहिए और कैलकुलेटर बिल्कुल यूज मत करना, मोबाइल से बिल्कुल कैलकुलेट मत करना। हमारी बात अलग है, आपको याद दिलाता हूँ, मुझे एग्जाम में नहीं बैठना है ना। तो आपको ये सब सरल करना आना चाहिए, नहीं तो कई घंटे आप लगा दोगे। मतलब गुणा भाग वगैरह में आपका प्रॉपर कमांड होना चाहिए, जैसे छोटे क्लास में बच्चे करते हैं ना। चलिए, तो ये इसका आंसर हो गया। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर 22।
2.4 मीटर व्यास के, मान लो हमारे पास 2.4 मीटर व्यास का कोई एक समान आवेशित चालक है, गोले का पृष्ठीय आवेश घनत्व 80.0 माइक्रोकूलाम है। तो पहला गोले पर आवेश ज्ञात कीजिए, दूसरा गोले के पृष्ठ से निर्गत कुल वैद्युत फ्लक्स का मान ज्ञात कीजिए। दो चीज हमको पूछा है। ये गोले पर बेस्ड क्वेश्चन है। गोले का विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, उसके फ्लक्सों की संख्या, सब हम गोले के बारे में जानते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखो जो चार्ज डेंसिटी है, इसमें आवेश घनत्व दिया हुआ है। तो एक बार मैं इसको सबको यहाँ पर दिया है लिख देता हूँ, ज़्यादा वेरिएबल है तो यहाँ पर मैं दिया है लिख ही देता हूँ। व्यास दिया है, व्यास मतलब two R, two R equal to two point four metre, और इसको मैं त्रिज्या बना लूँ तो दो को भाग कर दूँ तो 1.2 मीटर हो जाएगा, ये दिया हुआ है। और पृष्ठीय घनत्व दिया है, तो पृष्ठीय घनत्व को यदि हम सिग्मा से प्रदर्शित करें, ठीक है, पृष्ठीय घनत्व को हम सिग्मा से प्रदर्शित करें तो 80 माइक्रोकुलाम दिया हुआ है, 80 microcoulomb per metre square, 80 microcoulomb per metre square. इसको मैं कुलाम में चेंज कर देता हूं तो 80 into ten to the power minus six, ठीक है, कूलाम पर मीटर स्क्वायर हो जाएगा। माइक्रो कूलाम को बिल्कुल देरी मत किया करो, तुरंत उसको कूलाम में चेंज करो। तो आर निकल गया और क्या निकल गया, सिग्मा निकल गया। अब हमको क्या पूछता है ये, डेंसिटी, ठीक है, आ, गोले पर आवेश, सॉरी पहला पूछता है आवेश, तो घनत्व और आवेश के साथ में क्या संबंध है। तो पहला इसका, इसका पहला कैलकुलेशन आप देखो फर्स्ट नंबर का, कि हमको मालूम है आवेश घनत्व बराबर, आवेश घनत्व बराबर गास का थ्योरम पढ़ाते समय आपको वर्किंग स्टेप में मैं बताया था, ठीक है। तो या मैं आपको ऐसा बता दूं कि आवेश बराबर होता है आवेश घनत्व और गुणित इसका क्षेत्रफल, एफ आर एरिया, इसका क्षेत्रफल। तो प्रश्न में हमको आवेश ही पूछा है ये, तो आवेश बराबर होता है आवेश घनत्व गुणित क्षेत्रफल, गास के प्रमेय का पहला पॉइंट। देखो मैं आपको लगभग रेगुलर याद दिला रहा हूं, Numericals आपको करना है तो चैप्टर 100% तैयार होना चाहिए। यदि चैप्टर आपका 100% तैयार नहीं है तो आप न्यूमेरिकल नहीं कर सकते। इसलिए कभी भी न्यूमेरिकल का क्लास ज्वाइन करने के पहले या न्यूमेरिकल की प्रैक्टिस करने के पहले आप बराबर हमारे वीडियो को देख लो और विद्युत आवेश तथा क्षेत्र को पहले अच्छे से पढ़ लो, फिर न्यूमेरिकल को आपको करना है। चलिए तो यहाँ पर हम मान को भरें, बाकी तो आसान काम है, इसमें कुछ नहीं है। तो आवेश घनत्व का मान हम यहाँ पर निकाल के रखे हैं, कितना है, eighty, eight zero eighty into ten to the power minus six ये होगा। और क्षेत्रफल, तो क्षेत्रफल यहाँ पर पाई आर स्क्वायर हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर, तो पाई और आर के मान को मैं भर ही देता हूँ, ठीक है। पाई आर स्क्वायर, आर है 1.2 मीटर, पॉइंट टू, एक बार इस रूप में लिख देता हूँ, pi r square that equal to eighty into ten to the power minus six into three point one four into ये कितना हो जाएगा, वैल्यू दिया हुआ है कितना, one point two, one point two का होल स्क्वायर। ये अब इसको सिंप्लीफाई करो, ठीक है। चलिए इसको सिंप्लीफाई करिए और मान निकालिए, करिए करिए आप लोग सिंप्लीफाई करिए इसको, मैं वैल्यू लिख देता हूँ। One point four into ten to power minus three आएगा, one point four into ten to the power minus three coulomb, ये इसका आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर 23। कोई अनंत रैखिक आवेश 2 सेंटीमीटर दूरी पर nine into ten power four newton पर कूलाम विद्युत क्षेत्र उत्पन्न करता है, रैखिक आवेश घनत्व ज्ञात कीजिए। रेखी चालक के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का हमने फार्मूला पढ़ा है और मैं आपको डायरेक्ट फार्मूला बताता हूं तो आपको पता चलेगा कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का फार्मूला क्या पढ़ा है। देखो, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता E इक्वल टू होता है one upon two pi epsilon naught lambda upon R या लेमडा अपान डी। ये रेखी चालक के कारण, ये अनंत लंबाई के रेखी चालक के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का फार्मूला है। गास के प्रमेय का पहला एप्लीकेशन, ठीक है, गास थ्योरम का पहला एप्लीकेशन। मैं बार बार बता रहा हूं, आज का टोटल क्वेश्चन गास थ्योरम उसके एप्लीकेशन पर बेस्ड है। तो E equal to one upon four pi epsilon naught lambda upon R होगा। अब यहाँ पर हमको क्या करना है, यहाँ लेमडा का वैल्यू फाइंड करना है। यहाँ पर थोड़ा सा इस फार्मूला को हम, अ, चेंज करते हैं, और क्या चेंज करते हैं, ऐसा हमेशा करना चाहिए। E इक्वल टू दो का गुणा दो का भाग करता हूँ, तो दो का गुणा मतलब दो का गुणा दो का भाग, ऐसा क्यों किया मैं अभी आपको बताता हूँ। Two pi epsilon naught into lambda upon R होगा। अब ये इसके साथ में गुणा होके that implies E equal to क्या हो जाएगा, टू अपान ये हो जाएगा फोर पाई एप्सिलॉन not और इन टू लेमडा अपान आर. तो इसको हमने फोर पाई एप्सिलॉन not क्यों बनाया, क्योंकि फोर पाई एप्सिलॉन not बनाने से ही उसका value nine into ten to the power nine होगा। इसीलिए मैं हमेशा बोलता हूँ कि टू पाई एप्सिलॉन not के फॉर्म में मत रखो, उसको फोर पाई के फॉर्म में रखो, तभी आप उसको नौ गुणी दस की घात नौ आप लिख सकते हो, ठीक है। चलिए अब यहाँ से हम इसको आगे सॉल्व करें। क्या निकालने बोला है हमको, विद्युत क्षेत्र उत्पन्न करता है रैखिक आवेश घनत्व जो कि लेमडा है। तो लेमडा इक्वल टू वैल्यू क्या हो जाएगा, सबको उधर ट्रांसफर कर दो, तो ई इंटू ये हो जाएगा E into four pi epsilon naught, ये इधर ट्रांसफर कर दिया और बटे में आ जाएगा दो, ये टू। अब इसका वैल्यू हम यहाँ पर पुटअप करें और सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितना दिया हुआ है, ये दिया हुआ है nine into ten to the power four, ये दिया है nine into ten to the power four और into one upon four pi epsilon naught का वैल्यू होता है nine into ten to the power nine. तो यहाँ पर उल्टा है तो उल्टा है तो हो जाएगा one upon one upon nine into ten to the power nine ये होगा, और टू तो यहाँ पर टू ऑलरेडी है इस तरह से। अब इसको सिंप्लीफाई करें तो ये तो नौ नौ के साथ में कट जाएगा, ठीक है, और एक बटे दो मतलब जीरो पॉइंट फाइव, ये हो जाएगा जीरो पॉइंट फाइव, एक बटे दो मतलब, और ये ऊपर जाके हो जाएगा दस की घात ऋण पाँच, चार के साथ घटेगा तो, तो zero point five into ten to the power minus five इसका आंसर होगा। चाहे तो डेसिमल को हम राइट साइड में ट्रांसफर कर देते हैं, क्योंकि जनरली हम दशमलव को एक पूर्णांक के बाद लगाते हैं, ठीक है, और ऐसा भी लिखेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। आंसर कैसे नहीं आया, बुक का आंसर मैच नहीं कर रहा है। ओह सॉरी, ये आर को मैं ट्रांसफर <laughs> आर को ट्रांसफर नहीं किया, आर को तो मैं भूल ही गया। तो जब इधर से ट्रांसफर होगा तो इसके साथ इंटू are भी होगा, सॉरी तभी आंसर नहीं आ रहा है। आर का वैल्यू यहाँ पर पुटअप करना पड़ेगा भाई, गड़बड़ हो गया। तो आर का मान कितना दिया हुआ है, आर दिया हुआ है टू सेंटीमीटर, टू सेंटीमीटर मतलब two into ten to the power minus two, तो इसका गुणा करना पड़ेगा, है ना। चलो कर देते हैं, two into ten to the power minus two, that equal दशमलव पाँच में दो का गुणा होगा तो पाँच दूनी दस, वो एक हो जाएगा, और सीधा ये हो गया दस की घात ऋण सात, केवल आएगा दस की घात ऋण सात, ये इसका आंसर होगा। Ten to the power minus seven दिया है ना आंसर बुक में, ठीक।
कूलाम पर मीटर यूनिट है इसका, कूलाम पर मीटर यहाँ से बन जाएगा यूनिट। ये हम त्रिज्या को लिखना भूल गए थे, ध्यान रखना है ना, ten to the power minus seven. ये त्रिज्या भी तो ट्रांसफर होगा ना भाई इधर। ये हमारा क्वेश्चन नंबर 23। अब हम देखते हैं इसका लास्ट क्वेश्चन। ये हमारा इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन है। दो बड़ी पतली धातु की प्लेटें एक दूसरे के समांतर एवं निकट हैं। दो बड़ी पतली धातु की प्लेटें एक दूसरे के समांतर और पास हैं। इसके भीतरी फलकों पर प्लेटों के पृष्ठीय आवेश घनत्वों के चिन्ह विपरीत हैं, मतलब एक तरफ प्लस है तो एक तरफ माइनस है, ठीक है, उसके चिन्ह विपरीत हैं तथा इनका परिमाण इतना है। तो पहला, दूसरा, तीसरा, तीनों क्षेत्र पर, पहली प्लेट के में, दूसरे और तीसरे के। इससे रिलेटेड मैंने आर्टिकल आपको पढ़ाया था, याद होगा। इससे रिलेटेड मैं आर्टिकल आपको पढ़ाया था कि दो समांतर प्लेट, यहां पर चित्र बना दूं तो शायद आपको रिकॉल हो जाए। एक पृष्ठ मान लो ये है और दूसरा समांतर पृष्ठ ये है। ये मैं आपको समांतर प्लेट का स्पेशल कंडीशन में क्लास में आपको पढ़ाया था। तो यहाँ पर तीन फील्ड निर्मित हो रहे हैं। देखो यहाँ पर तीन फील्ड कौन-कौन से निर्मित होंगे। ये हमारा पहला फील्ड होगा ये, और बीच में ये दूसरा फील्ड होगा, ये, ये तीसरा फील्ड होगा। अब इसमें जो आवेश घनत्व है, फलकों पर प्लेटों के पृष्ठीय आवेश घनत्व के चिन्ह विपरीत हैं, इनका परिमाण इतना है, चिन्ह विपरीत है, परिमाण इतना है। तो सिग्मा ए सिग्मा बी, मान लो प्लेट ए है तो इसको मैं सिग्मा ए ले लिया और इसको क्या ले लिया, सिग्मा बी। तो विपरीत है आवेश घनत्व। तो यहाँ पर देखो जो पहला पृष्ठ होगा, ठीक है, तो जो पहला पृष्ठ है वो किस तरह का होगा, दोनों प्लस, दोनों पॉजिटिव होंगे। दोनों पॉजिटिव क्यों होंगे कि एक का लेफ्ट है दूसरे का भी लेफ्ट ही होगा। तो यहाँ पर ये positive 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 field हो जाएंगे। यदि लेफ्ट में प्लस है तो दोनों क्या हो जाएंगे, पॉजिटिव पॉजिटिव हो जाएंगे। सेकंड वाले में क्या होगा, एक पॉजिटिव एक निगेटिव होगा, एक पॉजिटिव होगा और एक निगेटिव होगा, ठीक है। और तीसरे फील्ड में क्या हो जाएगा, दोनों निगेटिव निगेटिव हो जाएंगे, इस प्रकार से। तो ये इसका वैल्यू होगा। अब हम इसका वैल्यू निकालना चाहें तो क्या क्या होगा, एक बार ध्यान से फार्मूला में कंडीशन को समझना। ई फर्स्ट, ई फर्स्ट निकालेंगे तो ये हो जाएगा ई ए, या हम उसको सिग्मा के फॉर्म में लिखें सीधा सीधा, तो E A plus E B, E A plus E B, E A plus E B भी कह सकते हैं इसको। और चूंकि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ऑलरेडी दिया हुआ है, नहीं घनत्व के रूप में दिया है, कोई बात नहीं, घनत्व में चेंज कर लेते हैं अपन। तो ई का वैल्यू होता है sigma upon epsilon naught, sigma upon two epsilon naught. तो ये हो जाएगा sigma upon two epsilon naught और ये प्लस Sigma upon two epsilon naught. ये one upon two epsilon naught तो कॉमन हो जाएगा। और वैल्यू क्या दिया हुआ है देखो, इसका वैल्यू दिया हुआ है seventeen into ten to the power minus twenty two, seventeen, तो ये seventeen into ten to the power, sorry क्या है, ten to the power minus twenty two, minus twenty two. लेकिन बोला है कि दोनों प्लेट में आवेश घनत्व का नेचर अलग अलग है, तो नेचर अलग है तो एस का प्लस है तो इसका क्या होगा, माइनस होगा, तो हो जाएगा seventeen into ten to the power minus twenty two. एक को प्लस बोला है, एक को माइनस बोला है। अब यहाँ से आप समझ सकते हैं कि ये दोनों कैंसिल आउट हो गया और इस तरह से टोटल जो यहाँ पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो जीरो हो जाएगा। तो पहले फील्ड में वो जीरो हो जाएगा, ठीक है, पहले फील्ड में वो जीरो हो गया क्योंकि दोनों का, वैसे मौखिक है ये क्वेश्चन, लेकिन उसको सॉल्व करके बता रहा हूँ कि भाई दोनों एक प्लस है एक माइनस है, तो पहले फील्ड में और तीसरे फील्ड में जीरो हो जाएंगे, अपोजिट चार्ज होने के कारण कट जाएंगे और बीच में दोनों जुड़ जाएंगे, दोनों ऐड हो जाएगा क्योंकि एक minus minus into minus plus हो जाएगा। जैसे यहाँ पर देखो ये तो हो गया पहला पार्ट, ये पहला पार्ट हो गया। अब हम सेकंड पार्ट में देखें तो सेकंड पार्ट में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई सेकंड में लिख रहा हूं इसको, ये हो जाएगा ई ए, ये ई ए तो प्लस रहेगा और दूसरा हो जाएगा माइनस, तो माइनस ई बी होगा। That equal, अब मैं इसको डायरेक्ट लिख रहा हूँ, थोड़ा ध्यान से समझना, इसको मैं कॉमन है उसको कॉमन कर देता हूँ, one upon two epsilon naught और इसका वैल्यू कितना हो जाएगा seventeen into ten to the power minus twenty two, और ये ऑलरेडी ये माइनस है और इसका माइनस होगा seventeen into ten to minus twenty two, सूत्र में भी माइनस है और फिर उसका वैल्यू भी माइनस करेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो ये one upon two epsilon naught और माइनस इंटू माइनस प्लस होगा और तो दोनों जुड़ जाएंगे तो two into seventeen into ten to the power minus twenty two होगा और यहाँ से टू टू कट जाएगा, यहाँ से दो दो के साथ में कट जाएगा और दोनों के कटने के बाद अब वैल्यू को हम पुटअप कर देते हैं तो इसका वैल्यू हो जाएगा one upon eight point eight five four into ten to the power minus twelve और इंटू ये हो जाएगा seventeen into ten to the power minus twenty two. अब इसको सॉल्व कर लें तो सत्रह में भाई eight point eight five four का पहले भाग करते हैं, seventeen divided by eight point eight five four आएगा one point nine two, one point nine two ये आ गया वन पॉइंट नाइन टू और दस का घात ऋण बारह, दस का घात ऋण बाईस जाके उसके साथ में जुड़ जाएगा, ऊपर जाके धन हो जाएगा तो दस का घात ऋण दस आएगा। ये है आंसर नंबर सेकंड, मतलब किसका, ई सेकंड। तो यहाँ पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का जो मान होगा वो हो जाएगा one point nine two into ten to the power minus ten, ठीक है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है तो न्यूटन पर कूलाम।
अब चले आते हैं थर्ड फील्ड में। तो ई थर्ड में क्या होगा देखो, ये जो तीसरा फील्ड होगा, तीसरा फील्ड इसमें हो जाएगा minus E A minus E B, दोनों माइनस। तो one upon two epsilon naught को कॉमन कर लूं तो इसका वैल्यू कितना है seventeen into ten to power minus twenty two और ये माइनस, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, ये सॉरी ये माइनस होगा यहाँ पर ना, ये सामने वाला माइनस, ये माइनस और minus seventeen into ten to power minus twenty two ये होगा। दैट इक्वल इसका वैल्यू पुटअप कर दें तो one upon two epsilon naught minus seventeen into ten to the power minus twenty two minus into minus plus हो जाएगा, तो हो जाएगा seventeen into ten to the power minus twenty two ये होगा। अब यहाँ से देखो ये दोनों कट जाएंगे और यहाँ पर भी क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। तो ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है, ये हमारा Numericals कंप्लीट हुआ पहले चैप्टर का। आपने एक बात न्यूमेरिकल करते समय गौर किया होगा कि जितना भी Numericals मैं आपको कराया NCERT का हंड्रेड परसेंट, उसमें पूरे के पूरे न्यूमेरिकल जो हम चैप्टर में कॉन्सेप्ट पढ़े रहते हैं, जो फार्मूला डिराइव किए रहते हैं, उन्हीं पर बेस्ड होता है। तो न्यूमेरिकल के प्रति आपके अंदर जो डर है, जो फोबिया है कि न्यूमेरिकल नहीं बनता, वो आप दूर करो और दो तीन चीज़ों पर कमांड करो। पहला, चैप्टर अच्छे से समझ में आना चाहिए, उसको आप बार बार रिवीजन करो। दूसरा, उसमें जितने फार्मूले हैं उसको आप याद करो। और तीसरा, आपको सरल करना आना चाहिए, गुणा करना, भाग करना, जोड़ना, घटाना, मात्रकों को चेंज करना, एक यूनिट को दूसरे यूनिट में चेंज करना, ये आना चाहिए। Numericals बनेगा, थोड़ी प्रैक्टिस चाहिए, ठीक है। तो प्रैक्टिस तो मैं आपको करा ही रहा हूं। तो हम इस सेशन में आपको हंड्रेड परसेंट NCERT के Numericals के सॉल्यूशन प्रोवाइड कराएंगे। बहुत ध्यान से, लगन से आप पढ़िए, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसके बाद आप कॉम्पिटिटिव के लिए बेहतर तैयार हो पाते हैं। Okay, okay, thank you, thank you so much.